और एक बड़ी कहबर आपको बता दें, exit पॉल पर कॉंग्रेस ने अपना फैसला बदल लिया है exit पॉल के डिबेट में शामिल होंगे आप कॉंग्रेस के प्रवक्ता आपको बता दें, सुबा ही कॉंग्रेस ने तै किया था कि exit poll पर किसी भी चर्चा, टीवी डिबेट या सोचल मेरिया डिबेट में उसकी प्रवक्ता नहीं जाएंगे जबकि जब नतीजा आएगा 4 जून को उसमें पार्टिसिपेट करेंगे पर अब वो फैसला कॉंग्रस ने बदल लिया है exit poll के डिबेट में शामिल होंगे, आप कॉंग्रस की प्रवक्ता अपनी पार्टी का पक्ष रखेंगे और साथी साथ जो data analysis चलेगी उसमें भी वो हिस्सा लेंगे तो कॉंग्रस ने अपना फैसला बदल लिया है दल देर शाम ये खबर आए कि कॉंग्रेस पार्टी इस exit poll में शामिल नहीं होगी इस पर अपना कोई भी प्रवक्ता नहीं भेजेगी उसके बाद लगाता है रियक्शन भी सामने आए हमने थोड़े दिर पहले आपको ग्रेमें शाह का रियक्शन दिखाया जिसमें इरोनी का कि ये भार का डर है इस वजे से वो आकलन करने से पहले और विस्टेशन करने से पहले ही भाग रहे हैं बागने के कुशोश कर रहे है ऐसा नहीं करना चाहिए और अब ये बड़ी जानकारी सामने आ रहे कि कॉंग्रेस पार्टी ने अपना फैसला बदला है अब पार्टी की तरफ से तै किया गया है कि नहीं हम एक्जिट पॉल पर जो डिबेट है उसमें शामिल होंगे हम उस पर अपनी राय रखेंगे लिहाज आपने प्रवक्ताओं को भेजेंगे ये फिलाल कॉंग्रेस पार्टी की तरफ से फैसला अब लिया गया है तो उस वक्की बड़ी खावार एक्जिट पॉल की डिबेट्स में कॉंग्रस के प्रवक्ता शामिल होंगे चर्चा में हिस्सा लेंगे अपने फैसले को बदल दिया है कॉंग्रस ने चर्चाओं में हिस्सा लेगी उसके प्रवक्ता मेडिया ओगनाइजेशन्स या पोटल्स पर जाएंगे और जहां-जहां भी एक्जिट पोल को लेकर चर्चा हो रही है वहां पर वो इस विचलेशन में भाग लेंगे अपनी पार्टी का पक्ष रखेंगे तो बड़े कब करना ये एक स्वस्थ परंपरा नहीं कही जा सकती है और कल जब से कॉंग्रेस पार्टी की तरफ से बात कही गई कि हम इड़ेपोल डिबेट में शामिल नहीं होंगे उसके बाद से लगातार आलोचना हो रही थी कॉंग्रेस पार्टी के इस फैसले की न सिर्फ तमाम सियास हो सकते हैं डिनाय कर सकते हैं अपने नंबर से रख सकते हैं अपने तरक रख सकते हैं लेकिन इस तरह का फैसला कहीं से भी स्वस्थ लोग तंत्र में चीक नहीं है लेहाजा शायद कॉंग्रेस पार्टी ने आप में चिंतन किया होगा मन्थन किया होगा और उसके वादे फ प्रवक्ता भी हमारे आभी शामिल होंगे क्योंकि अभी तक की जो बात थी उसके मताबिक का गॉंग्रेस पार्टिसपेट नहीं कर रही थी तो अब उमीद है कि जैसे-जैसे हमारे एक्जिट पॉल का डेटा सामने आएगा, कॉंग्रेस के प्रवक्ता भी जुड़ेंगे औ बहुत ही बारीकी से किये गए हैं, लोगों को ना सिर्फ ग्राउंड पर उनकी राय लेकर उसके बाद कॉल बैक किया गया है, बलकि सैंपल साइज कितना हो, हर लोग सभाशेतर में कितने लोगों से बात होनी चाहिए, बूच सतर पर भी कितने लोगों से बात होनी चाहिए उसकी भी मेतोडोलोजी जो है वो बिलकुल आधुनिक है और टेक्नोलोजी का इस्तमाल इसमें भरपूर किया गया है उसके बाद निउस 18 और पॉल हवाप के लिए ये सर्वे लाया है बस कुछ मिंटो का इंतिजार उसके बाद वो नमबर साब के सामने होंगे कि पूरे देश में क्या इस्तिती रहने वाली है एंडिये के दावों में कितना दम है या फिर इंडिया ब्लॉक के तरफ से जो दावे किये जा रहे है उसमें कितना दम है सब कुछ आप देख पाएंगे इसके लावा अलग-अलग स्टेट में क्या इस्थिती होगी, खास्तावर से देश के सबसे बड़े राज उत्तर प्रदेश में क्या इस्थिती होगी, क्योंकि कहते हैं कि दिल्ली का रास्ता उत्तर प्रदेश उसे हित्य होता है, 80 लोग सबा सीटे यहाँ पर हैं, वहाँ का exit poll क्या कहता है वो भी हम आपको बताएंगे लेकिन चुनाव आयोक की guidelines होती है कि जब तक voting हो रही है तक तक किसी प्रकार का कोई exit poll आप दिखा रही सकते हैं सात्वेचरण की voting हो रही है उत्तर पदेश की भी 13 सीटों पर मद्दान हो रहा है लिहाजा हम voting खत्म होने तक इंतजार करेंगे उसके बाद वो numbers आपके सामने हम रखेंगे लेकिन एक बार फिर से आपको बता देते हैं कि किस method से हमने ये survey किया है और हम क्यों कह रहे हैं कि ये scientific survey है सबसे सटीक survey है, सबसे authentic survey है वो एक बार फिर से हम आपको method समझाते है और इस survey को देखने के बाद आपको नतीजों से पहले EVM में कैज जनादेश समझ आ जाएगा क्योंकि हमने अब तक के सबसे scientific ground zero पर जाकर 518 लोग सभा सीटों पर जनता की राय जानने की कोशिश की है लेकिन exit poll दिखाने से पहले एक बार फिर से अपनी methodology आपको बता देते हैं 21 राजियों में हमारी टीम्स गई है 518 लोग सभा सीटों को उन्होंने cover किया है और उसके बाद ये सबसे विश्वसनी डेटा आपके लिए लेकर आए है कुल 95,000 लोगों से बाचीत हुई है ये हमारा sample size है जिसमें डेटा का विज्ञानिक visualization भी किया गया है अराकडे की पुकता जाच की गई है callback करके verify की गई है उनसे opinion और उसके बाद ही उसको register किया गया एक authentic data के तौर पर और उसके बाद तयार हुआ है हमारा ये exit pole एक लाइन में आप पुरी कहानी समझें तो कैसे हुआ है इस तरवी हम आपको बता रहें देखें कीस राज की 518 सीटों पर हम पहुचे 95,000 वोटर से हमने बाचीत की exit pole में सबसे विशुसनी डेटा हमने इकठा किया और इस वज़े से हम करें